इस तारे कि है एई आपको मालूए मेरे प्राइमरी हैं एप से इस न हैं दिस्पेंसरी इस होती हैं इस तरकारी इस होती हैं आप इनपे ट्रस्ट कर सकते हैं और नौक्टर्ज की यह नहीं सबाएं प्रामरी हेल्थ सेंटर कहाँ पर है सुर्ण जान करण दो मैं तोचरों यहां से डाइम बॉक्स दिदू अगर आप पर कभी जाना हो जैसे मैं काजा में अभी कोई परिशानी हो इस तरह की हेल्थ परिशानी तो आम तो आपर पर होड़ों में प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स या हॉस्पेडल्स या इस्पेंसरी होती है यह सरकारी दिस्पेंसरी होती है आप इन पर टरस्ट कर सकते हैं और डॉक्टर की हल्प से मेडिसिन ले सकते हैं तो मैं भी अभी यह हमाचर प्रदेश सरकार का यह संटर है वहां डॉक्टर से मेरी मुलाकात होगी यह और वह कहरे है आपका saturation level बगरा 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 वो चेक करेंगे और इसके according एक preventive medicine दे देंगे so that height पर कोई problem ना हो doctor से consultation करने के बाद में उन्होंने ये कहा कि आप पहाड़ों में आने से पहले अगर आप high altitude पर जा रहे हैं तो 48 hours पहले diamox ले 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 तो अभी क्योंकि मैं high altitude पर जा रहा हूँ दस results के लिए जरूरी है diamox को 48 hours पहले मतलब high altitude पर जाने से 48 गंटे पहले दो दिन पहले ले ले कुछ side effects वगरा हो सकते हैं, itching वगरा हाथ पर और गाल वगरा पर कुछ अगर ऐसा होता है तो उसको लेना बंग कर दीजिए ब्रेक्फस्ट के बाद में कुछ खाने के बाद में लेनी है diamox तो ख्याल रखें कभी भी पाहडों पर जाएं आपके साथ में को रिलेटिव हो तो उचाई पर होने वाली किसी तरह की परेशानी कैसे की सांस फूलना, सरदर्द होना, उल्टी आना या कुछ और इस तरह की दायमोक्स का वो है, एसिता-जोलमाइड, एसिता-जोलमाइड, किसे भी शॉप पे मिल जाती है, नौजिया, एफ़दी बाली फीलिंग हो, एफ़दी हो, एफ़दी हो, एफ़दी हो, एफ़दी हो, एफ़दी हो, तो सुल्क और वॉइड कूने निकनी, 48 hours पेले इस दव झाल झाल